Star.
तो गाइज जियो का सिम यूज करते हो? जी हाँ, अगर करते हो तो माई जियो भी यूज करते होगे। तो आज मैं आपको बताने वाला हूँ गाइज, माई जियो में एक ऐसा फीचर है जिसका नाम है यूसेज डिटेल्स। यदि आपके फोन से call history delete हो जाती है, मैसेजेस डिलीट हो जाते हैं, तो आप इसके अंदर देख सकते हो, मतलब किसको आपने कॉल किया है, किसका कॉल आया है, क्या मैसेज आए हैं, क्या मैसेज गए हैं। और गाइज ये बहुत ज्यादा यूजफुल हो सकता है कभी कोई इंपॉर्टेंट call history delete हो जाए तो। लेकिन जियो का अगर आपके पास सिम है तो वो कभी भी डिलीट नहीं होगी, इस ऐप के अंदर हमेशा रहेगी। तो कैसे चेक करना है, बेहतरीन फीचर है और ये जियो ही बस आपको प्रोवाइड करता है और किसी ऐप में और किसी सिम में ऑप्शन भी नहीं है ये वाला। तो वीडियो को एंड तक देखना भाई, जल्दी से लाइक करके जाना वीडियो को, लाइक की कमी बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए, सब्सक्राइब कर लो यार, ऐसी कमाल कमाल की वीडियोस यहाँ पर आती रहेंगी। मैं उम्मीद करता हूँ कि आप इस वीडियो से कुछ ना कुछ जरूर सीखेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
Device lock. Mid.
तो गाइज हम जो है ओपन कर लेते हैं अपने एप्लीकेशन माई जियो को, लेकिन उससे पहले कुछ बातें बता दूं। सबसे पहला तो अगर आप एक jio users हो तो हो सकता है आपने इसमें अकाउंट बनाया ही हो, यदि नहीं बनाया है तो बना लेना, बहुत बेहतरीन ऐप है। इसके अंदर आप सब कुछ कर सकते हो जो आप चाहो, बहुत सारे ऑप्शन है इसमें। लेकिन आज हम मेन जिसके बारे में बात करने वाले हैं वो है यूसेज डिटेल्स, जिसमें आप कॉल, एसएमएस और डेटा का डिटेल यहाँ पर सिंपल सा देख सकते हो। ठीक है, हम ओपन करते हैं माई जियो।
Video unlocked. Video.
अब गाइज माई जियो ओपन करने के बाद आप ओवरव्यू बटन के थोड़ा सा ऊपर फिंगर रखेंगे, जहां पर जहां पर आपको आपका प्लान बताता है,
Re- read your callers with trend. Recharge. Mobile prepaid. Data. Plan. 11. 15. Left of 100. Plus 3 I.
आगे स्वाइप करेंगे
View. Recharge. Book G. Trending now.
तो अब यहां पर आपको एक ट्रेंडिंग नाउ का ऑप्शन मिलता है, इसके आगे Usage details करके आपको ऑप्शन मिलता है, इसमें हम क्लिक करेंगे।
Usage details. Data.
अब गाइज इस पे जैसे ही आप क्लिक करोगे आपको तीन ऑप्शन आता है, data, Calls and SMS.
Calls. SMS.
तो यहां पर गाइज मैं बता दूं, डेटा यूसेज में आप वो सब देख सकते हो, जब आपने नेट ऑन किया फिर बंद किया, कितना खर्च हुआ आपका नेट, है ना। और यहाँ पर मैं एक बात बता दूं, कॉल्स में भी आप वो सारी हिस्ट्री देख सकते हो जो आपने इसके द्वारा कॉल्स किए हैं। लेकिन यहाँ पर मैं बता दूं कि ये एक दिन पहले की कॉल डिटेल आपको दिखाएगा, यानी कि आज की कॉल हिस्ट्री आपको कल दिखाई देगी। और यहाँ पर मैं बता दूं, अगर आपके फोन से डिलीट हो जाता है, इसको कोई मतलब नहीं है, चाहे आपके फोन से डिलीट हो कुछ भी हो। एसएमएस का भी ऐसा ही है, जितने भी मैसेज आपको आए हैं कि ये है वो सब यहाँ पर दिखाई देंगे। अगर मोबाइल से डिलीट हो जाता है तो कोई दिक्कत नहीं है, यहाँ पर ये इसके ऐप में रजिस्टर होते हैं। तो यार बेहतरीन ऐप है और इस चीज़ का यूज़ बहुत सारी चीज़ों के लिए किया जा सकता है। कभी कोई इंपॉर्टेंट call history delete हो जाती है, समस्या हो जाती है, तो यहाँ से आके आप देख सकते हो। ठीक है, तो यहाँ पर हम सबसे पहले, अ, डेटा यूसेज पे क्लिक करके दिखाते हैं।
Calls. Data.
ठीक है, बाकी, अ, कॉल्स और एसएमएस वगैरह हम नहीं दिखा पाएंगे सिक्योरिटी के कारण। अब देखते हैं, आगे स्वाइप करते हैं, Data पे हमने क्लिक कर दिया है, Usage detail आ गई।
Call. SMS. Navigate. Usage details. 7901. Quick actions.
ठीक है, यहाँ पर क्विक एक्शन, तो यहाँ पर एक ऑप्शन है सेट यूसेज अलर्ट, यहाँ से आप यूसेज अलर्ट सेट कर सकते हो, मतलब नोटिफिकेशन दे देगा आपको इतना डेटा यूज होने पर या जो भी आप सेट कर सकते हो।
Set usage alert. App-wise data usage.
यहाँ पर ऐप वाइज डेटा यूसेज भी आप चेक कर सकते हो कि किस ऐप ने कितना डेटा यूज किया है।
Helpful tips.
Helpful tips है,
Data usage details are not real time. Please Check after a few hours for recent data usage details.
ठीक है, ये कह रहा है data usage details are not real time. ठीक है, जैसा कि मैंने कहा एक दिन पहले का यहाँ पर ये दिखाता है।
All.
ऑल आ रहा है, ऑल पे क्लिक कर दिया हमने।
4G. All. All. 4G. 5G.
ठीक है, यहाँ पर फोर जी या फाइव जी जो भी आप देख सकते हो, ऑल ही सिलेक्टेड है।
All.
चलिए
Video. Yesterday.
अब येस्टरडे आ गया।
180.18 MB. Session start. 03:35 p.m. Local dash 4G. 0.00.
ठीक है, यहाँ पर इतने बजे सेशन स्टार्ट हुआ हमारा और ये एक सौ अस्सी एम बी खत्म हुई कल।
109.33 MB. Session start. 10:35 a.m.
अब दस पैंतीस पे भी सेशन स्टार्ट हुआ था एक, तो जब जब आप नेट बंद करके नया सेशन स्टार्ट करोगे तो ये उस हिसाब से एमबी दिखाएगा।
12.76 MB.
ठीक है, फिर बारह एमबी, तो पूरी डिटेल यहाँ पर आपको ये दिखा रहा है।
100. Yes.
बैक करेंगे यहाँ से हम,
App. Setting. App wise data usage.
यहाँ पर आप app wise data usage पे क्लिक करके भी देख सकते हो।
Migi. App wise.
देखिए
Tap on OK to view data usage settings in your mobile. Tap on OK.
तो आपको ये सेटिंग में ले जाएगा। ठीक है, तो इस तरह से तो यहाँ पर हमने जो है डेटा यूजेज चेक कर लिया।
Migio.
इसी तरह से आप कॉल्स भी चेक कर सकते हो। देखते हैं, कॉल्स पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पर हम देखते हैं, यहाँ पर हमारी सारी call history आगे देखे।
Calls. UP 036. AI disabled. Airtel 0 A U up.
ठीक है, तो आगे हम सिक्योरिटी रीजंस के कारण आपको ये नहीं दिखा पाएंगे।
UP 03 up disable.
ऐसे आप एसएमएस भी देख सकते हो।
Calls.
ठीक है, तो सिंपल सा आपको जो देखना है, ऊपर टैब आ रहे हैं Data, Calls, SMS, तो जिस पे भी आप क्लिक करोगे वो डेटा आपको दिखाई देगा।
Data. Call. SMS. Low recent use.
ठीक है, तो कुल मिलाकर ये फीचर मुझे बहुत यूजफुल लगा, अच्छा लगा, बहुत सारे कामों में इसका यूज आ सकता है।
Home. Chrome. Camera. Stop.
Phone से भी आपकी call history डिलीट हो जाएगी तब भी वो यहाँ पर दिखाई देगी। तो उम्मीद है आपको सब कुछ समझ में आ गया होगा। कैसी लगी आपको वीडियो कमेंट करके बताइए, अच्छी लगी हो तो लाइक कर देना, सभी के साथ शेयर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लो, बेल आइकन को ऑल पर सेलेक्ट कर लो, ऐसी ही वीडियोस आपके लिए आती रहेंगी। व्हाट्सएप और टेलीग्राम ग्रुप में आप लोग और पेज जुड़ सकते हो। अगर आपका कोई भी क्वेश्चन है आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। ये वीडियो देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। मिलते हैं एक नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।